Hello everyone, welcome back to my channel. आज नवरात्रि का फोर्थ डे है, तो सबको हैप्पी नवरात्रि मेरी तरफ से। माता रानी सब पर कृपा बनाए रखे। नवरात्रि से पहले सपना का व्लॉग आता है जिसमें वो शॉपिंग करने जाती है, माता रानी की चुनरी या प्रसाद जो भी पूजा का सामान होता है वो लेने के लिए जाती है। तो वहाँ पर सपना को खुद शॉपकीपर कहता है कि आप ब्लैक चुनरी लेकर जाएं, ये भी माता को चढ़ती है। ये बात सपना ने कही भी थी कि मुझे नहीं पता था, लेकिन फिर सातवें दिन कौन आएगा तो मैं उसी टाइम वो खरीद लेती है, ये कहते हुए कि चलो भैया बाद में दोबारा चक्कर नहीं लगेगा। तो अब यहाँ पर कोई नॉर्मल बात, वैसे तो देखो नॉर्मल बात थी ये चीज़, पर जब कमेंट सेक्शन में किसी ने कहा कि दीदी आप ना ब्लैक चुनरी मत चढ़ाना, ये अच्छा नहीं होता, तो सपना ने उस कमेंट का जवाब भी दिया वहाँ पर कि हाँ मैंने आज तक नहीं चढ़ाई और मैं नहीं चढ़ाऊंगी, ये नॉर्मल कन्वर्सेशन है और यहाँ पर बात ख़त्म हो जानी चाहिए। अब कोई इस चीज़ को सोचे तो ये इतनी बड़ी बात नहीं थी, लेकिन कोई जो इंसान इस चीज़ को मुद्दा बना सकता है या फिर गलत सोच सकता है या गंद बक सकता है, इसे हम गंद बकना ही कहेंगे। किसी ने वहाँ कमेंट किया कि आ, कैसी औरत है, कितनी मनहूस है, नवरात्रि वाले दिन ऐसे मनहूस काम कर रही है, काली चुनरी लेकर आई है माता रानी के लिए और अपने पति को खा गई, ससुराल वालों को खा गई, इतना सब कुछ खाने के बावजूद भी इसको कोई तरस नहीं आ रहा। मतलब ऐसी ऐसी लैंग्वेज उन्होंने अपने कमेंट सेक्शन में डाल रखी है जिसे मतलब पढ़ने में भी मतलब तकलीफ़ हो रही है, उस औरत को लिखने में तकलीफ़ नहीं हुई। नवरात्रि के इतने पावन दिन चल रहे हैं, हमें तो अच्छा अच्छा बोलना चाहिए, अच्छा अच्छा करना चाहिए। और यदि हमें कुछ गलत लगता है, जैसे हमें लगता है कि हमारे सामने वाला पूजा अच्छे तरीके से नहीं कर रहा, तो हम उसको बता सकते हैं कि ऐसे नहीं ऐसे करना चाहिए। और ना भी करे तो सबकी अपनी अपनी श्रद्धा होती है, सबका अपना पूजा करने का तरीका होता है, तो किसी को भी इस चीज़ के लिए ब्लेम नहीं करना चाहिए। यदि किसी लोगों को ऐसे लगता है कि माता रानी पर ब्लैक चुनरी चढ़ती है तो ये उनकी थिंकिंग है, आप नहीं चढ़ाते तो अच्छी बात है, आप मत चढ़ाइए, लेकिन इसके लिए लोगों को मनहूस कहना या उसके परिवार पर जाना बहुत गलत बात है। मतलब आप खुद पर सोचकर देखिए, यदि कल को आपके साथ ऐसा होता है जो सपना के साथ हुआ है, उसकी बेटियों के साथ हुआ है, ससुराल वालों ने जो किया है, उसके पति भी नहीं है, इतना सब बुरा हुआ है कि आज उसके पास कुछ भी नहीं है कहने को, और एक परिवार वाले उन्हें सपोर्ट कर रहे हैं, ऊपर से आप लोग ऐसे कमेंट कर रहे हो जब उन्हें पता है कि आपके ऐसे कमेंट करने से वो ज़्यादा सोचती है, फिर वो गलत डिसीजन भी लेती है, लेकिन फिर भी लोग बाज नहीं आते। चलिए ये छोड़ देते हैं, माता रानी को भी नहीं बख्शते लोग, मतलब आठ या दस दिन शांति से नहीं निकाल सकते। यदि वो शांति से अपने व्लॉग दिखा रही है तो उसमें भी लोगों को शांति नहीं है। आज अंशु का भी व्लॉग आ चुका है, अंशु ने नॉर्मल व्लॉगिंग की है, मतलब जो पुरानी बातें हैं भूलकर अब वो भी एक स्टार्टिंग करना चाहती है, मूव ऑन कर चुकी है। जी हाँ, अच्छी बात है दोनों के लिए। जहाँ सपना मूव ऑन कर रही है तो वह अंशु का मूव ऑन करना भी बनता है। वो छोटी बच्ची है, उसको भी स्टडी पर बहुत ज़्यादा फोकस करना है, इन सब चीज़ों से नहीं निकलेगी तो वो अपने परिवार को कैसे समझ पाएगी। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं। सपना जैसे मतलब ने कहा था कि अंशु को अपनी लाइफ जीने देते हैं, सपना को अपनी लाइफ जीने देते हैं, ये अच्छी बात है। अंशु काफ़ी इंटेलिजेंट लड़की है।
दूसरी तरफ अब लोगों ने उस चीज़ को भी मतलब एक मुद्दा बनाकर रख दिया जब सपना ने ये कहा था कि मैं अपना बिजनेस स्टार्ट कर रही हूँ। जी हाँ, 2 या 3 बार कहा था उसने। फिर जब अचानक से वहाँ पर व्लॉग आता है अजमेरा फैशन का, तो लोगों ने कमेंट करने शुरू कर दिए कि ये तो प्रमोशन वीडियो थी, आपने तो कहा था मैं बिजनेस स्टार्ट कर रही हूँ, और कौन ऐसे बिजनेस स्टार्ट करता है जो अपना जहाँ से माल खरीद रहे हैं उसको दिखाते हैं, कोई नहीं दिखाता। तो आपको कोई बिजनेस नहीं करना था, आपको प्रमोशन वीडियो बनानी थी तो आप पहले ही बता सकते थे। लेकिन आपको एक चीज़ बता दें कि यदि सपना ने ये चीज़ नहीं बताई तो ये उनके कॉन्ट्रैक्ट में होगा। अब अजमेरा फैशन वालों ने बुलाया है, आज नहीं बुलाया सपना को, इससे पहले बहुत सारे यूट्यूबर आ चुके हैं, फेमस यूट्यूबर आ चुके हैं, लेकिन उन्होंने भी वहाँ जाने के बाद ही बताया है, पहले किसी ने नहीं बताया। और यही कॉन्ट्रैक्ट में होता होगा, तभी तो वो आने जाने का खर्चा, रहने का इतना सारा पैसा देते हैं, तभी तो बड़े बड़े यूट्यूबर आते होंगे। अरमान मलिक तक वहाँ पर गए हैं, पायल कृतिका ने भी 2 दिन तक साड़ियाँ पहन पहन के दिखाई थी। लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं है ना कि सपना वो चीज़ ना करे। चलो ठीक है, इसके लिए चलो सपना को हम ब्लेम भी कर सकते हैं, लेकिन यदि सपना ने बिजनेस का कहा है तो हो सकता है वो सोच रही हो, वहीं से स्टार्टिंग कर रही हो, आपको अभी कुछ भी नहीं पता, आपने कमेंट करने शुरू कर दिए कि प्रमोशन कर रही है। वैसे भी प्रमोशन करना कोई गलत थोड़ी है, उसके पास तो अब एक ही चैनल बचा है, द रोट भी उसने दे दिया है, दिया हो या ना दिया हो उस पर सारी वीडियोस डिलीट कर दी है। अब उस पर कुछ भी वीडियो नहीं डालेंगे तो आपको पता है यूट्यूब की पॉलिसी है, 8 से 10 महीने या 6 महीने ज़्यादा से ज़्यादा नहीं डालते तो वो चैनल डेड हो जाता है, मतलब मोनोटाइज डीमोनोटाइज हो जाएगा वो चैनल, उसकी इनकम आनी सब कुछ बंद हो जाएगा, वो जीरो हो जाता है। तो अब यदि सपना वहाँ पर नहीं डालेगी ना तो भी वो चैनल बंद है। एक snappy girls उसके पास बचा है, उसके ऊपर वो प्रमोशन वीडियो भी करेगी, वो सारी चीज़ें करेगी। लोगों ने कमेंट करके ये भी कहा है कि उसको तो घूम रही है फिर रही है, खूब आज़ादी मिली हुई है, अपनी भाभी और भाई को नौकर बनाकर रख दिया है, अपनी भाभी को भी अपनी जैसे ड्रेसिंग पहना, ड्रेसिंग सेंस जैसे कर रही है, जैसे आप गंदे गंदे कपड़े पहन रही है ना अब यहाँ पे, वैसे ही अपनी भाभी को पहना रही है, उसको भी जोकर बना के रख दिया है। और बहुत सारी बातें उसको कही जा रही है कि आप यदि अंशु को अनफॉलो कर चुके हो तो आप अब अंशु के साथ वाली डीपी क्यों लगा रहे हो अपने चैनल पे, उसका नाम यूज़ क्यों कर रहे हो। तो एक बात बता दें कि सपना अंशु के नाम से फेमस नहीं हुई है, अंशु सपना से फेमस हुई है। पहले सपना को लोग जानते थे, उससे पहले द रोड चैनल के थ्रू सूरज और राजवीर को जानते थे, उसके बाद सपना ने अपना चैनल बनाया था, साथ में अंशु का था, और अब अंशु का अलग से हुआ है। तो इसमें सपना और अंशु का बराबर का योगदान है। सपना कभी भी नेम का यूज़ नहीं करती अंशु का, सपना को कोई ज़रूरत नहीं है, ना ही अंशु को ज़रूरत है। मैं नहीं कहती अंशु को है, अंशु को सपना की ज़रूरत नहीं है ना, मतलब नाम कमाने के लिए अंशु को भी बहुत सारे लोग जानते हैं, वो भी फेमस है, तो वैसे ही सपना ही फेमस है, अंशु का नाम लेने की उसको ज़रूरत नहीं है, ना ही लखन की। और रही बात भाई भाभी की, तो भाई भाभी जब आ, उनके साथ रहते हैं तो वो थोड़ा बहुत अपने अकॉर्डिंग कपड़े पहन सकते हैं। जहाँ वो गांव में रहते हैं वहाँ पर उनको ये आज़ादी नहीं होती और सबका मन करता है। यदि सपना आज जो मॉडर्न कपड़े पहनने लगी है तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि उसके संस्कार चेंज हो गए। कपड़ों से कभी भी इंसान को जज नहीं करना चाहिए। यदि वो पहले घूंघट में रहती थी तो ये उसके संस्कार थे कि सास ससुर जैसे रखते थे वो वैसे रहती थी। लेकिन आज वो यदि अपनी बेटियों के लिए उस घर को छोड़कर आई है, अपनी अकॉर्डिंग अपनी ज़िंदगी जीने का उसको पूरा पूरा हक है, वो जैसे चाहे वैसे कपड़े पहन सकती है। ज़रूरी नहीं है ना कि घूंघट करने वाली ही लड़की संस्कारी हो सकती है। क्या जीन्स पैंट पहनकर सेवा नहीं की जा सकती सास ससुर की? आज के टाइम में तो हर एक लड़की ऐसे कपड़े पहनती हुई है, नॉर्मल भी है। शायद जो कमेंट कर रही है वो भी पहनती है, लेकिन उनसे ये नहीं देखा जाता कि अगला बंदा ऐसा क्यों पहन रहा है या फिर वो घूंघट से निकल कर बाहर कैसे आ गई, वो बेड़ियाँ कैसे तोड़ सकती है। हाँ, हम मानते हैं कि अपने जो सास ससुर हैं या दादा दादी के अलावा कोई नहीं होता, लेकिन भाई भाभी माँ पिता तो पहले ही होते हैं एक लड़की के लिए। एक लड़की को सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है तो उस टाइम पे माँ बाप और भाई भाभी ही सबसे पहले आते हैं। कई बार ससुराल वाले एक जैसे नहीं होते। हाँ, अच्छी बात है आपको वैसे मिले होंगे, लेकिन हर लड़के की किस्मत वैसी नहीं होती जैसा आप कह रहे हो। ज़रूरी नहीं है उसको बेटियों जैसा वहाँ पर परिवार मिलेगा या फिर उसे वो सुख सुविधा मिलेगी। ना भी मिले तो भी लड़की एडजस्ट कर लेती है। लेकिन कई बार क्या होता है कि हालात ऐसे कर दिए जाते हैं कि लड़की को उस बेड़ियों में बांध दिया जाता है, वो खुलकर ना जी सकती है ना निकल सकती है। लेकिन सपना ने तो वो सब भी किया, उसके ऊपर वो सब अत्याचार ना होते तो शायद वो घर ना छोड़ती। सबसे मेन तो अंशु को उससे अलग ना करती। आज सिचुएशन ये आ चुकी है कि अंशु अलग हो चुकी है, सपना अलग हो चुकी है। सपना के पास सिर्फ दो बेटियां हैं, फिर भी कमेंट ऐसे किए जा रहे हैं लोग जैसे पता नहीं वो क्या लेकर आई है। मतलब इतनी गंदी सोच रख कैसे सकते हैं? खुद का परिवार, खुद की बेटियां या खुद के परिवार में कोई मेंबर है तो वो बंदा तो फील कर सकता है कि उस पर क्या बीत रही है। हम नहीं कहते कि जो सपना की सास ससुर है उस पर कम बीत रही होंगी या उनको दुख कम है, लेकिन उन्होंने बुरा किया है, ये बात गलत नहीं है। यदि उनको ऐसा कुछ होता तो जैसे जैरी योगी की वीडियो आई है वैसे कोई भी लोग जाकर उनसे कुछ कह सकता था, लेकिन वो नहीं कह रही। और दूसरी बात रही बात प्रॉपर्टी की और उन्हें निकालने की, ये बातें तो हमारे सामने ही हुई है ना, तो इसको तो हम नकार भी नहीं सकते। आप लोगों का क्या कहना है कमेंट जरूर करना, वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करना।